Hello students, welcome back to Mandeep Education Academy's YouTube channel. तो बच्चों, नवंबर आ चुका है, बहुत ही जल्दी आपके प्री बोर्ड स्टार्ट होने वाले हैं और देखते ही देखते फरवरी आ जाएगा और आपके बोर्ड्स भी स्टार्ट हो जाएंगे और ये दो ढाई महीने बिल्कुल यूं ही निकल जाएंगे। तो टाइम अपने पास कम है। अब आप जरूर ये सोचते होंगे, डेली सोचते होंगे कि यार इस टाइम को मोस्ट इफेक्टिवली कैसे यूटिलाइज किया जाए ताकि कम से कम टाइम में आपका बहुत अच्छे से सिलेबस कंप्लीट हो जाए और आप बिल्कुल कॉन्फिडेंट फील करने लगो, आपके प्री बोर्ड्स भी अच्छे से निकल जाएं, आपके बोर्ड्स भी अच्छे से निकल जाएं। तो उसके लिए मैं पूरा प्लान एक बनाकर लाया हूं। चैप्टर वाइज मैं आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट कुछ चीजें इस वीडियो में बताने वाला हूं जो आपकी क्लास ट्वेल्थ Physics की प्रिपरेशन को बहुत ज्यादा इफेक्टिव और फास्ट बना देगा। अगर आप इसको स्ट्रिक्टली ऑनेस्टली फॉलो करोगे तो आज से लेकर एक हफ्ते के अंदर आपको बहुत मेजर चेंजेस दिखाई देने लगेंगे और आप बहुत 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 ज्यादा कॉन्फिडेंट फील करने लगोगे अपनी प्रिपरेशन को लेकर। अगर आपने अभी स्टार्ट भी नहीं करी है तो भी आपके लिए प्लान बहुत ज्यादा इफेक्टिव है। अगर आप आधी कर चुके हैं, आधी से ज्यादा कर चुके हैं तो भी आपके लिए ये प्लान बहुत ज्यादा इफेक्टिव है। तो पूरा देखना, अच्छे से देखना वीडियो को, एक एक बात याद रखना। और आगे की स्लाइड में जो चीज है उसके लिए आपको कॉपी पेन चाहिए होगा तो आप लेकर बैठो ताकि वो सारी चीज आप नोट कर सको। लेकिन सबसे पहले मैं आपको एक कहानी सुनाना चाहता हूं। सपोज मैंने आपको एक शहर में भेज दिया और मैंने आपको दिए सपोज सिर्फ सौ रुपए कि बेटा ये नए शहर में जा, सुबह के टाइम मैंने तुझे उस शहर में छोड़ दिया, ये सौ रुपए मैंने दिए और इसी से तूने अपना पूरा दिन निकालना है। तुम्हारे पास खाने को कुछ नहीं है, पीने को कुछ नहीं है, तो बताओ तुम उस सौ रुपए को कैसे यूज करोगे? बहुत ही ज्यादा इफेक्टिवली यूज करोगे, सोच सोच के खर्च करोगे कि यार यहां से ये चीज लूं या ना लूं, नहीं मुझे लंच भी करना है, मुझे डिनर भी करना है, मुझे बस से ऑटो से एक जगह से दूसरी जगह भी जाना है। तो आप बहुत सोच समझ के उस पैसे को खर्च करोगे। लेकिन वही मैं आपको पांच हजार रुपए देके भेज दूं, आप फालतू की चीजें खरीद रहे हो, शॉपिंग कर रहे हो, ये कर रहे हो, है ना। अब आप ये सोचो कि अभी जो सिचुएशन है टाइम को लेकर आपकी, वो क्या है? आपकी ये सौ रुपए वाली सिचुएशन है बेटा, आपके पास टाइम कम है और उस टाइम को बहुत ज्यादा इफेक्टिवली कैसे यूटिलाइज करना है वो आपको ही सोचना है। हमारे डेली रूटीन में बहुत सारे टाइम लीक्स होते हैं ऐसे जिनकी वजह से हमारा टाइम फालतू में वेस्ट हो रहा है। चाहे आप उनको डिस्ट्रैक्शंस कह लो, डिस्ट्रैक्शंस आप किसको कहोगे? फोन को, सोशल नेटवर्किंग को, दोस्तों से बिना वजह बात करने को, ये सब भी जरूरी है। लेकिन क्या हमारे पास टाइम है इन चीजों का? बिल्कुल नहीं है। अभी प्रायोरिटी क्या है? अभी प्रायोरिटी है एग्जाम। तो आपने खुद सोचना है और सोचने से काम नहीं चलता है, लिखने से काम चलता है। आपने क्या करना है, आपने कॉपी पेन लेकर इस वीडियो के बाद बैठना है, अपने टाइम लीक्स नोट करने हैं और उन टाइम लीक्स को हमने अपनी लाइफ से बिल्कुल निकाल के बाहर फेंक देना है अगले चार पांच महीने के लिए, राइट। सबको पता होता है यार अपने टाइम लीक्स, ऐसा नहीं है कि आपको पता नहीं होगा मैं अपना टाइम कहां वेस्ट कर रहा हूं, आपको पक्का पता होगा, लेकिन क्या है कि कंट्रोल ही नहीं होता। तो ये कंट्रोल का टाइम है बेटा। वो कहते हैं ना, either you work hard for it और you don't work for it at all. या करो तो शिद्दत से करो और अगर नहीं करना तो छोड़ ही दो यार, बिल्कुल भी मत करो। ऐसे आधा अधूरा काम करने का कोई फायदा नहीं है कि यहां टाइम वेस्ट कर दिया, वहां टाइम वेस्ट कर दिया और जब टाइम मिल गया तो पढ़ाई कर ली। नहीं, अब इससे काम नहीं बनेगा। अप्रैल में बन जाता, मई में बन जाता, अब इससे काम नहीं बनेगा। तो आपको करना क्या है बच्चों, ध्यान से सुनो। अब कॉपी पेन वाली बात आ गई, जरा लेकर बैठ जाओ। ज्यादा टाइम मैं आपका लूंगा नहीं, मुझे पता है आपका टाइम बहुत इंपॉर्टेंट है, बट ये जो चीज मैं लाया हूं ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, मतलब इतनी इंपॉर्टेंट है। अब देखो, कोई भी चीज बिना प्लानिंग के तो होती नहीं है, तो अगर आप भी बिना प्लानिंग के पढ़ाई कर रहे हो ना तो आपसे पढ़ाई होगी ही नहीं, आप अपना टाइम परफेक्टली इफेक्टिवली यूटिलाइज कर ही नहीं पाओगे। दिन पे दिन बीतते जाएंगे, घंटे बीतते जाएंगे, हफ्ते बीतते जाएंगे और आपको लगेगा यार कुछ भी नहीं हुआ जो आपके साथ हो रहा है। ठीक, तो क्या करना है आपको, ये जो आपका सीबीएसई का सैंपल पेपर इशू हुआ ना बेटा, इस सीबीएसई सैंपल पेपर को डिटेल में स्टडी करके मैं लेकर आया हूं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज आपके सामने, और वो ये कि कौन से चैप्टर से कितने मार्क्स के क्या क्वेश्चंस आए, राइट। क्योंकि आपके प्री बोर्ड के एग्जाम हो या जो आप दूसरी बुक से सैंपल पेपर्स प्रैक्टिस करोगे वो, या बोर्ड का एग्जाम हो, सब इसी पैटर्न को फॉलो करने वाले हैं, क्योंकि उनके पास और ब्लू प्रिंट के नाम पे उनके पास क्या है, सीबीएसई का सैंपल पेपर है, तो सब इसी फॉर्मेट को फॉलो करेंगे। इसके बेसिस पे अगर हम देखें तो <clears throat> अब देखो, प्लानिंग से मेरा मतलब क्या है कि जैसे अब आप अब आप लेकर बैठे हो कि यार हफ्ते बाद मेरा प्री बोर्ड है, तो आपको ये सात दिन उस तरीके से यूटिलाइज करने हैं कि कम से कम दिनों में ज्यादा से ज्यादा इंपॉर्टेंट सिलेबस। आप जानते हो कि पूरे सिलेबस में से पेपर नहीं आता है, कुछ पार्ट है सिलेबस का जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है, तो आप चाहोगे कि आप इन सात दिनों में, इन दस दिनों में सिर्फ वही पार्ट को करो, राइट। या फिर अगर आपका प्री बोर्ड नहीं है, आप डायरेक्ट प्रिपरेशन ही करने बैठे हो, तो ऑब्वियसली आप पहले वो टॉपिक्स करना चाहोगे जिनकी वेटेज ज्यादा है, जो ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ताकि डे बाय डे जैसे जैसे दिन बीतते जाएं आप कॉन्फिडेंट फील करो, और जब आप कॉन्फिडेंट फील करोगे आपको खुशी होगी और आगे वाला सिलेबस करना आपके लिए और आसान हो जाएगा, क्योंकि आप एक उसको अच्छे और हल्के माइंडसेट से करोगे तो बहुत आसानी से हो पाएगा, किसी टेंशन में नहीं करोगे। तो अपने को क्या करना है बेटा, सबसे पहले तो मैग्नेटिज्म एंड मैटर चैप्टर अभी के लिए अपनी लाइफ से निकाल दो, बाद में ऐड करेंगे, अभी के लिए निकाल दो, ठीक है। ईएम वेव्स चैप्टर अपनी लाइफ से निकाल दो, न्यूक्लियाई चैप्टर अपनी लाइफ से निकाल दो। क्यों? इसकी वेटेज है तीन, इसकी वेटेज है तीन, और इसकी वेटेज भी तीन है, लेकिन इसमें से दो नंबर का जो क्वेश्चन है वो भी किसमें है, चॉइस वाले क्वेश्चन में है, जिसमें दूसरा क्वेश्चन एटम्स का है, तो आप वो कर लो तो ये भी करने की जरूरत नहीं है, तो ले दे के एक नंबर बैठा, ठीक है। तो तीन तीन छह और एक सात, सात नंबर आपके गए, कहीं नहीं गए, अभी इनको भी हम लाएंगे, बचे 63, राइट, आउट ऑफ 70। आप में से 90% बच्चे, आप सोचो सोचो 70 में से आपके 63 आ गए, खुशियों का माहौल हो जाएगा घर में, है ना। तो हमने अब सबसे पहले तो इन 63 पे टारगेट करना है, लेकिन हम शुरुआत कहां से करेंगे बेटा? हम शुरुआत करेंगे हम शुरुआत करेंगे, ये पीले में कुछ लिख के लाया हूं, कुछ व्हाइट में लिख के लाया हूं, सारी बातें बताता हूं, ध्यान से सुनना। हम शुरुआत करेंगे ऑप्टिक्स से। क्यों सर? करंट इलेक्ट्रिसिटी से भी कर सकते हैं, सात नंबर का वेटेज है। इलेक्ट्रिक पोटेंशियल एंड कैपेसिटेंस से कर सकते हैं, नौ नंबर का वेटेज है, बिल्कुल कर सकते हैं। बट ये आप येलो में देख रहे हो ना, तो यहां भी चॉइस वाला मामला है। मैं आपको बताता हूं, स्टार्ट विद ऑप्टिक्स, क्योंकि जब आप ऑप्टिक्स से स्टार्ट करोगे, ये रहा रे ऑप्टिक्स और वेव ऑप्टिक्स। जब आप ऑप्टिक्स से स्टार्ट करोगे, ये है रे ऑप्टिक्स नौ और ये है वेव ऑप्टिक्स पंद्रह। करना कैसे वो भी मैं आपको बताऊंगा कि एनसीईआरटी करनी है, अब क्या करना है, पहले सुन लो बात। We will start with optics. Optics से स्टार्ट करके रे ऑप्टिक्स में देखो, ईमानदारी से करना पड़ेगा अपने साथ काम, अपने टाइम लीक्स रोक के, अपनी डिस्ट्रैक्शंस रोक के, ईमानदारी से पढ़ के अपने साथ काम अगर आप करोगे तो ये दोनों चैप्टर मिला के पांच दिन से ज्यादा का टाइम नहीं लेंगे। अगर आप दूसरे सब्जेक्ट भी पढ़ रहे हो तो रे ऑप्टिक्स और वेव ऑप्टिक्स मिला के पांच दिन के अंदर पंद्रह नंबर को लेकर आप कॉन्फिडेंट फील करोगे। करने कहां से हैं, कैसे करने, अभी बताता हूं, ठीक है। अच्छा, दूसरी बात यह है कि रे ऑप्टिक्स से अगर आप शुरुआत करते हो तो पिछले किसी, पिछले किसी भी चैप्टर से वो रिलेटेड ही नहीं है, तो आप डायरेक्ट उससे शुरुआत कर सकते हो, राइट। तो आप देखो सबसे ज्यादा वेटेज वाले चैप्टर्स हमने सबसे पहले करने हैं, ठीक है। उसके बाद आप dual nature of matter and radiation कर सकते हो, एटम्स कर सकते हो और सेमीकंडक्टर्स कर सकते हो। ये चैप्टर्स छोटे हैं, इजी हैं। आप कहोगे सर करंट इलेक्ट्रिसिटी कर लेते हैं, नौ का है। बेटा electric potential and capacitance, sorry, पहली बात तो है कि वो आप डायरेक्ट नहीं कर सकते, आपको इलेक्ट्रिक चार्जेस एंड फील्ड्स पहले करना पड़ेगा, right. So our first target is second book. छोटे चैप्टर हैं, इजी चैप्टर हैं, पिछले चैप्टर से रिलेटेड नहीं है। और dual nature and matter and radiation एक दिन, एटम्स एक दिन, सेमीकंडक्टर्स इतना पार्ट इसमें से कट चुका है एक दिन, तो तीन दिन ये मिला लूं, चलो एक दिन एक्स्ट्रा पकड़ लूं कि सर हमारा टाइम वेस्ट हो गया था, बर्थडे था, ये था, वो था, तो पांच छह सात आठ नौ, एक दिन मैंने एक्स्ट्रा पकड़ लिया। नौ से दस दिन के अंदर आपकी आधी बुक हो चुकी है बेटा, आपकी आधी बुक हो चुकी है। पंद्रह और पंद्रह और छह इक्कीस, इक्कीस और चार पच्चीस, पच्चीस और छह थर्टी वन मार्क्स हो चुके हैं। बिल्कुल कॉन्फिडेंट हो आप, सिर्फ दस दिन के अंदर पूरी तरह से कॉन्फिडेंस आपका वापस आ गया है। और ये किया जा सकता है। आप अपने साथ अभी तक ऑनेस्ट थे ही नहीं, आप अपना टाइम बड़ा वेस्ट कर रहे थे। अच्छा, करना कैसे है, ठीक है। अब आपको आइडिया लग गया होगा कि मैं क्या कहना चाह रहा हूं। वीडियो को पॉज करके इस पूरे चार्ट को नोट कर लिया जाए, कहीं पे लगा लिया जाए, राइट। अच्छा, सेकंड बुक पे हम जब आएंगे, अब येलो वाले से मैंने क्या लिखा है, येलो वाले से मैंने वो लिखे हैं जो चॉइस में आए हैं, जैसे ये और ये चॉइस में आए हैं। एक तीन नंबर का, पांच नंबर का टोटल क्वेश्चन है जिसमें तीन का इलेक्ट्रिक चार्जेस एंड फील्ड्स में से है, दो का इलेक्ट्रिक पोटेंशियल में से है, लेकिन उसकी चॉइस में एक पांच नंबर का पूरा question electric potential and capacitance में से है। तो अगर आप इसको छोड़ के जाओगे तो आपके सिर्फ तीन नंबर ही कटेंगे, लेकिन क्यों छोड़ के जाओगे? अगर आपको इलेक्ट्रिक पोटेंशियल एंड कैपेसिटेंस पढ़ना है तो आपको पहला चैप्टर करना पड़ेगा, फिर दूसरा, तीसरा, राइट। और मूविंग चार्जेस एंड मैग्नेटिज्म तो आपको करना ही करना है क्योंकि इसकी वेटेज ज्यादा है। ये चैप्टर हम छोड़ चुके हैं।
ईएमआई और एसी। अब इन चैप्टर्स को करने में आपको कितने दिन लगने चाहिए? ईमानदारी से करने पे इसके तीन दिन लगेंगे आपको, ठीक है। इलेक्ट्रिक पोटेंशियल एंड कैपेसिटेंस भी तीन से चार दिन लेगा, करंट इलेक्ट्रिसिटी भी तीन से चार दिन लेगा, ये लगभग पांच दिन लेगा, ठीक है। मोटा मोटा मैं बता रहा हूं, स्टूडेंट टू स्टूडेंट वेरी भी कर सकता है। तो तीन तीन छह तीन नौ, नौ और पांच चौदह, चौदह और दो तीन दिन ऊपर नीचे पकड़ लूं, लाइक राइट। तो <clears throat> सोलह दिन ये मान लिए, नौ दिन अपने यहां पे लगे थे, सोलह और नौ पच्चीस, पच्चीस दिन अपने पूरे हो चुके हैं। और thirty one plus nine forty five, fifty two, fifty two plus five fifty seven marks का अपना पूरा प्रिपेयर हो चुका है सत्तर में से, है ना। अब आपके बचते हैं chapter electromagnetic induction, alternating current. मैं चाहता तो मैं आपको बोलता ये डायरेक्ट कर लो, लेकिन बिना ईएमआई के चैप्टर हो नहीं सकता। तो आप ये दोनों चैप्टर्स को मिला के अगर करने बैठोगे, छोटे ही चैप्टर है, कोई बड़े चैप्टर नहीं है, तीन से चार दिन में दोनों हो जाएंगे। तो मोटा मोटा आप ये लगा लो वन मंथ। ये उन बच्चों के लिए बोल रहा हूं, ये उन बच्चों के लिए बोल रहा हूं जिन्होंने तैयारी शुरू नहीं की है, जिन्होंने कर रखे हैं इनमें से चैप्टर, वो तो पंद्रह दिन ही पकड़ लें, है ना। वन मंथ के अंदर ये सारा आपका निपट जाएगा काम। अब करना क्या है बहुत जल्दी बताता हूं आपको मैं, क्योंकि ये कोई रॉकेट साइंस नहीं है। आपको सबसे पहले जो भी चैप्टर आप करने बैठ रहे हो आपको उसका वन शॉट वीडियो उठाना है, थोड़ा डिटेल्ड। अगर आपको चैप्टर आता है तो रिवीजन वाला, चैप्टर नहीं आता तो डिटेल दो तीन घंटे वाला, बढ़िया किसी चैनल से। वन शॉट वीडियो आपने उसका उठाने के बाद अच्छे से वन शॉट वीडियो को देखते वक्त आपने अपने नोट्स बनाने, वन शॉट वीडियो को पॉज कर करके अपने नोट्स बनाने, बिल्कुल ईमानदारी से काम करना है ना। उसके बाद आपने सीधा चैप्टर वाइज जो बुक आती है ना लेटेस्ट पास्ट ईयर क्वेश्चंस की, वो कर डालनी है। एंड मेक श्योर पिछले पांच सालों के क्वेश्चंस तो कवर हों in decreasing order of importance. 2022 सबसे इंपॉर्टेंट, देन 21, देन 20, 19, 18, इस तरीके से, ठीक है। अगर आपके पास टाइम ज्यादा ही कम है कि यार कल ही प्री बोर्ड है तो क्या करूं, वरना आपको सारे करने हैं। पास्ट ईयर क्वेश्चंस की लेटेस्ट बुक आपके पास कोई ना कोई होनी चाहिए। ओसवाल की बुक ले लो, बहुत अच्छी है, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहां से बाय कर सकते हो discounted price पे। पास्ट ईयर क्वेश्चंस करने के बाद फिर क्या करना है सर? हो गया बेटा, कुछ भी नहीं करना है, इससे आपका काम चल जाएगा। इसके, इसको करते हुए आपको सिर्फ एक बात का ध्यान रखना है, बहुत ज्यादा आपने फोकस करना है रिटन प्रैक्टिस पे। छोटी से छोटी चीज को भी लिख के देखना है, पढ़ना नहीं है डायरेक्ट। रिटन प्रैक्टिस पे बहुत ज्यादा फोकस करना है, लिख लिख के डेरिवेशन, न्यूमेरिकल्स, डेफिनेशन, ग्राफ सब लिख लिख के करना है। और इसी के लिए मैंने इतने दिन पकड़े हैं, राइट। तो आप इस प्लान को फॉलो करो, ये तीन चीजें माइंड में रखना, one shot video, past year questions, chapter wise and written practice. एक महीने में आप ये सब निपटा के आपको उसके बाद सिर्फ सैंपल पेपर्स करने हैं और फिर देखना, इंप्रूवमेंट देखना अपने नंबरों में, ठीक है। तो ये प्लान वैसे तो Physics के लिए है, लेकिन आप किसी भी सब्जेक्ट पे इसको एप्लीकेबल कर सकते हो। केमिस्ट्री, बायो या आप कॉमर्स के स्टूडेंट हो तो आप उस पर एप्लीकेबल कर सकते हो बहुत आसानी से।
आपने उसकी भी लिस्ट बनानी और ऐसे अपना काम शुरू कर देना, ठीक है। तो मुझे अब आपसे क्या चाहिए? मुझे आपसे चाहिए एक सिंपल सा कमेंट, आर यू रेडी? मैं आपसे सवाल पूछता हूं, क्या आप तैयार हो इस प्लान के लिए? मैं देखना चाहता हूं कितने स्टूडेंट्स हैं जो इफेक्टिवली इस चीज को करना शुरू कर रहे हैं। आपको कमेंट सेक्शन में जस्ट इतना लिखना है, यस सर I am ready. और मैं देखना चाहता हूं कितने बच्चे हैं जो मेरे साथ हैं। इस प्लान को लेकर समय-समय पर अपडेशंस आपको मैं इस चैनल के थ्रू देता रहूंगा, वन शॉट वीडियोस लाता रहूंगा, पास्ट ईयर क्वेश्चंस के लाता रहूंगा। लेकिन मुझे आपका कमेंट चाहिए ताकि मुझे पता चले कि कितने बच्चे हैं इसमें जो इंटरेस्टेड हैं और रेडी हैं और जो अपना सब कुछ झोंकने के लिए तैयार हैं सिर्फ अपने अच्छे फ्यूचर के लिए। तो मिलता हूं आपसे नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए ऑल द वेरी बेस्ट।